नमस्कार, मैं प्रिया, Bihari news में आपका स्वागत है। खबरों की तरफ बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। Bihar में Cold Day जैसे हालात। Bihar में 10 crore Kovid-19 vaccination के आंकड़ों को पूरा करने को IshanKishan ने कहा गर्व की बात। Bihar के कई शहरों की बदलेगी ट्रैफिक व्यवस्था। शराबबंदी कानून को लेकर जारी टोल फ्री नंबर पर एक महीने में 5000 से अधिक शिकायत। बिना mask पाए जाने पर जब्त होंगे वाहन और दुकान। अब चले बढ़ते हैं Bihar की शाम तक की बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। 15 से 18 साल के वैक्सीनेशन को लेकर पहले दिन यहां 2900 किशोरों का हुआ स्लॉट बुक। सोमवार से Bihar समेत देश भर में 15 से 18 साल के आयु वर्ग के बच्चों के टीकाकरण का काम किया जाना है। सबसे खास बात यह है कि राजधानी Patna में इसको लेकर तैयारियां तेज है। यही कारण है कि स्लॉट बुकिंग के पहले दिन कई युवाओं ने स्लॉट बुकिंग करवाई है, जिसमें अगर हम मुजफ्फरपुर जिले की बात करें तो यहां 2900 किशोरों को टीके की पहली खुराक देने के लिए स्लॉट बुक किया गया है। सर्वर डाउन रहने से काफी लोग परेशान भी दिखे। डीआईजी डॉक्टर ए के पांडे ने बताया है कि रविवार को 11 बजे तक सभी केंद्रों पर टीके के डोज पहुंचा दी जाएगी, जिसके बाद टीकाकरण होगा। वहीं समूचे Bihar भर में टीकाकरण को लेकर स्लॉट बुकिंग का काम करवाया जा रहा है, जिसके बाद सोमवार को इन्हें टीका देने का काम किया जाएगा। Bihar में Cold Day जैसे हालात। नए साल की शुरुआत के साथ ही Bihar में शीतलहर की शुरुआत भी हो गई है, जिसके कारण ही Bihar के कई जिलों में ठंड लोगों को अब और ज्यादा महसूस होने लगी है। शनिवार की ही बात करें तो मौसम का मिजाज काफी बदला हुआ नजर आया। सुबह से ही आकाश में बादलों का घेराव देखने को मिला। दिन भर लोगों को धूप के दर्शन नहीं हुए। वहीं रविवार की बात करें तो आज सुबह से ठिठुरन जारी है। मौसम विभाग की तरफ से मिली जानकारी के अनुसार पिछले 24 घंटे के दौरान प्रदेश का मौसम शुष्क बना होने के साथ ही न्यूनतम तापमान में कोई खास बदलाव नहीं देखा गया है। 48 घंटे में ठंड बढ़ने के पूरे पूरे आसार है। Patna में भी जल्द ही बनेगा FloatingCNG station. Bihar में फ्लोटिंग सोलर पावर प्लांट के बाद अब FloatingCNG station जल्द ही देखने को मिलने वाला है, यानी कि पानी पर आपको तैरने वाला सीएनजी स्टेशन दिखाई देगा। मेरी जानकारी के अनुसार इस तैरने वाले सीएनजी स्टेशन को बनाने की तैयारी दीघा, बासघाट या गायघाट के किनारे हो सकती है। यह सीएनजी स्टेशन राजधानी से नदी किनारे नाव से हो रहे वायु प्रदूषण को रोकने में काफी कारगर साबित हो सकता है। कमोबेश दीघा से लेकर फतुहा तक 1000 से अधिक नाव का संचालन होता है। आधे से ज्यादा नाव डीजल से चलते हैं। गेल के बड़े अधिकारियों की माने तो जिस तरह Patna में प्रदूषण का दायरा बढ़ रहा है, उसको देखते हुए सरकार के सहयोग से आने वाले समय में Patna में भी नदी किनारे सीएनजी स्टेशन खोले जा सकते हैं। स्टेशन से सीएनजी नाव को ईंधन मिल सकेगा। बिना mask पाए जाने पर जब्त होंगे वाहन और दुकान। Bihar में Kovid-19 के मामलों में तेजी से बढ़ोतरी देखी जा रही है, जिसमें राजधानी Patna धीरे धीरे हॉटस्पॉट बनता दिखाई दे रहा है, क्योंकि समूचे Bihar भर में आ रहे Kovid-19 के मामलों में से आधे से ज्यादा मामले राजधानी Patna से आ रहे हैं। यही कारण है कि Bihar की राजधानी Patna में अब mask को लेकर सख्ती बढ़ाई जा रही है। मिली जानकारी के अनुसार जिले में Kovid-19 नियमों का पालन कराने के लिए सोमवार से प्रशासन सख्ती लागू करेगा। Mask चेकिंग और कोविड प्रोटोकॉल का पालन कराने के लिए 5 नई टीमें बनाई गई हैं। अब इसके लिए जिले में कुल 10 टीम सक्रिय हो गई हैं।
जिन पाँच नई टीमों का गठन किया गया है, उसमें तीन टीमें बस, टेंपो आदि में मास्क की चेकिंग करेगी। बिना मास्क के अगर ड्राइवर खलासी या उसमें बैठे अन्य लोग मिले तो वाहन को जब्त किया जा सकता है। Bihar में 10 crore Kovid-19 vaccination के आंकड़ों को पूरा करने की को IshanKishan ने कहा गर्व की बात। Bihar में कोविड 19 के मामलों में जहाँ एक तरफ बढ़ोतरी देखने को मिल रही है, वहीं दूसरी तरफ वैक्सीनेशन के लक्ष्य को पूरा करने में भी सफलता हासिल हुई है। यही कारण है कि Bihar के स्वास्थ्य मंत्री मंगल पांडे ने विभाग के कर्मचारी और लोगों को बधाई दी थी। दूसरी तरफ Patna के रहने वाले भारतीय क्रिकेटर स्टार IshanKishan ने इसको लेकर एक वीडियो जारी किया है, जिसमें उन्होंने कहा है कि जिस तरह से एक एक कर हम सौ रन बनाते हैं, ठीक उसी तरह की अनुभूति 10 crore वैक्सीनेशन पूरा करने पर भी हुई है। Bihar के साथ सुरक्षित Bihar पर गर्व है। आपकी जानकारी के लिए आपको बता दें कि Bihar ने शुक्रवार को ही 10 crore डोज के आंकड़े को पार कर लिया है। हालाँकि बता दें कि यह आंकड़े पहली और दूसरी डोज दोनों को मिलाकर पूरे किए गए हैं, जो कि Bihar ने 350 दिन में पूरे किए हैं। Bihar के मोस्ट वांटेड अयूब खान की हुई गिरफ्तारी। खान भाइयों में बड़ा और मोस्ट वांटेड अयूब खान को लंबे समय के बाद बीते दिन एसटीएफ ने पूर्णिया से गिरफ्तार करने में कामयाबी हासिल की है। गिरफ्तारी के पीछे 7 नवंबर से सिवान जिले के ही तीन युवक का अचानक से लापता होना था। इसको पुलिस लंबे समय से तलाश कर रही थी। अयूब खान की गिरफ्तारी सब उस समय पर हुई जब परिवार के साथ गैंगटॉक से नए साल की पार्टी कर मुजफ्फरपुर लौट रहा था। उन पर आरोप है कि उन्होंने तीन युवक का अपहरण कर ठिकाने लगाने का काम किया है। इस मामले में सिवान नगर थाना में प्राथमिकी भी दर्ज करवाई गई है। प्राथमिकी दर्ज होने के बाद पुलिस अयूब की तलाश में जुट गई थी। अयूब खान कुख्यात रईस खान का बड़ा भाई है। आपकी जानकारी के लिए आपको बता दें, ये दोनों भाइयों को जुर्म की दुनिया में बड़े नंबर अपराधियों के तौर पर गिना जाता है। दोनों पर तमाम मुकदमे भी दर्ज है। बेतिया के लाल ने महाराष्ट्र में दिखाया कमाल। 24 से 26 दिसंबर तक महाराष्ट्र के शिरडी में आयोजित चौदहवीं राष्ट्रीय ग्रैपलिंग चैंपियनशिप में बेतिया के लोकेश कुमार ने चौरासी किलोग्राम वर्ग में उड़ीसा के खिलाड़ी को हराकर फाइनल में स्वर्ण पदक जीतने का काम किया है। लोकेश बेतिया के शिक्षा प्रखंड के धनकुटवा गांव के निवासी हैं। लोकेश ने अपनी सफलता पर बताया है कि सेमीफाइनल में हमारा मुकाबला हरियाणा के खिलाड़ी से था, पर अपने आर्मी के सीओ कर्नल राजेंद्र प्रसाद के आशीर्वाद और मार्गदर्शन से जीत हासिल करता चला गया। खेल की तकनीक जानकारी Bihar ग्रैपलिंग संघ के सुबोध कुमार यादव के द्वारा मिली और उनके नेतृत्व में हमें काफी लाभ मिला। Bihar के कई शहरों की बदलेगी ट्रैफिक व्यवस्था। Bihar में लगभग दर्जन भर बड़े शहरों में ट्रैफिक व्यवस्था को बदलने का काम किया जाना है। मिली जानकारी के अनुसार ट्रैफिक व्यवस्था को दुरुस्त करने के लिए राज्य के एक दर्जन बड़े शहरों की ट्रैफिक समीक्षा की जाएगी, जिसमें शहर की आबादी, गाड़ियों की क्षमता, जाम लगने वाले इलाके, पुलिस बल और आधारभूत संरचना आदि पर समीक्षा की जाएगी। इन सब के अलावा सड़क सुरक्षा पर भी जोर होगा ताकि दुर्घटनाओं में कमी लाई जा सके। पहले चरण में प्रमंडलीय मुख्यालय वाले शहरों को चुना गया है, इसके बाद अन्य शहरों का नंबर आएगा। खबरों की माने तो ट्रैफिक व्यवस्था में सुधार के लिए शहरों के महत्वपूर्ण चौक चौराहों पर ट्रैफिक सिग्नल लगाने की भी योजना है। इसके लिए प्रस्ताव मांगे गए हैं। साथ ही पुलिस बल बढ़ाने की योजना है।
इस पर विचार किया जा सकता है। इसको भी अत्याधुनिक तकनीक उपलब्ध कराने का काम शुरू हो गया है। इसके तहत नालंदा, भागलपुर, Patna समेत कई शहरों में पुलिस को बॉडी वॉर्न कैमरा और स्पीड गन भी मुहैया करा दिया गया है। शराबबंदी कानून को लेकर जारी टोल फ्री नंबर पर एक महीने में 5000 से अधिक शिकायत। Bihar में शराबबंदी कानून कहने को साल 2016 से ही लागू है, लेकिन इसकी सच्चाई क्या है इसकी जानकारी आज आपको भी है और हमें भी। हालांकि उन सब के बीच शराबबंदी कानून को सख्ती से लागू करवाने के लिए हाल ही में मद्य निषेध विभाग की तरफ से टोल फ्री नंबर जारी किया गया था। हैरानी की बात यह है कि इस टोल फ्री नंबर पर एक महीने में पांच हजार से अधिक शिकायतें सामने आई है। ये भी सामने आया है कि सभी जिलों में सबसे ज्यादा मुखर गया जिला और राजधानी Patna रही। पिछले तकरीबन एक महीने में इन दोनों जिलों से 1100 से अधिक कॉल हेल्पलाइन नंबर पर दर्ज किए गया है। मद्य निषेध विभाग की तरफ से मिली जानकारी के अनुसार छप्पन सौ ग्यारह शिकायतें एक महीने में दर्ज करवाई गई हैं। इन शिकायतों में पचपन सौ तिरपन पर फौरन कार्रवाई की भी मांग की गई है। गया में सर्वाधिक 590 लोगों ने अपनी शिकायत दर्ज करवाई है। Patna की स्वच्छता को लेकर 28 फरवरी तक दे सकते हैं फीडबैक। स्वच्छता सर्वे 2022 में Patna को बेहतर रैंकिंग दिलवाने का मौका आपके पास भी है। इसको लेकर नगर निगम की तरफ से कई प्रयास भी किए जा रहे हैं, जिसमें आप भी अहम भूमिका निभा सकते हैं, क्योंकि नगर निगम का प्रयास कितना सफल हुआ है या नहीं, इस पर आपकी राय की बारी है, जिसके तहत 1 जनवरी से 28 फरवरी तक लोग ऑनलाइन फीडबैक Patna की स्वच्छता को लेकर दे सकते हैं। वहीं मार्च महीने में केंद्रीय टीम Patna पहुंचेगी और लोगों से मिलकर प्रत्यक्ष रूप से स्वच्छता के बारे में फीडबैक लेगी। हालांकि इस बार जनता से फीडबैक लेने की प्रक्रिया में कुछ बदलाव किया गया है। इस बार 15 साल से 60 साल के उम्र के लोगों और 60 साल से अधिक के उम्र के लोगों की राय को ज्यादा महत्व दिया जाएगा। Patna के NalandaMedicalCollegeandHospital ने बढ़ाई देश भर के डॉक्टरों की चिंता। Bihar में कोविड-19 के मामलों में उछाल देखने को मिल रहा है। इसी बीच Patna के NalandaMedicalCollegeandHospital के 3 जूनियर डॉक्टर समेत एमबीबीएस के 1.5 दर्जन मेडिकल छात्र छात्राओं की कोविड-19 रिपोर्ट पॉजिटिव आने के बाद देश भर की डॉक्टरों के बीच हड़कंप मच गया है, क्योंकि जितने भी लोग अब तक संक्रमित पाए गए हैं उनमें से अधिकांश ने Patna में आईएमए के सम्मेलन में हिस्सा लिया था, जो सम्मेलन में देश भर के डॉक्टर शामिल हुए थे। हालांकि एहतियाती तौर पर फिलहाल अस्पताल की इमरजेंसी में एंटीजन जांच कराई गई है। अधिकतर छात्र छात्राएं 2019 बैच की हैं। वहीं जिन भी डॉक्टरों ने आईएमए के सम्मेलन का हिस्सा लिया था उन्हें भी जल्द से जल्द जांच करवाने की नसीहत दी गई है। परेशानी की बात यह है कि कोविड-19 वैक्सीन की दोनों डोज ले चुके लोग भी संक्रमण से बच नहीं पा रहे हैं। हालांकि राहत की बात यह है कि संक्रमण के नए मामलों में दूसरे दौर की तरह गंभीर मरीज नहीं मिले हैं। मरीजों में ऑक्सीजन लेवल भी दूसरी लहर की तरह नहीं गिर रहा है। RituJaiswal ICU में भर्ती। बीते दिन नए साल के मौके पर पूर्व मुखिया और राजद की प्रवक्ता RituJaiswal ICU में भर्ती हो गई। मिली जानकारी के अनुसार बीते शनिवार शाम को उनकी तबीयत खराब हो गई और सांस लेने में भी तकलीफ होने से हालत बिगड़ने लगी थी। वहीं चेहरे पर भी सूजन के कारण वो अपनी आंखें भी पूरी तरीके से नहीं खोल पा रही थी। स्थिति यह हो गई कि उनकी हालत को देखते हुए आनन फानन में पारस अस्पताल में उन्हें भर्ती करवाया गया, जहां पर उनकी हालत एमआईसीयू शून्य नौ में एक्सपर्ट डॉक्टर की निगरानी में इलाज किया जा रहा है। डॉक्टरों की माने तो उन्हें ऑब्जर्वेशन में रखा गया है और इलाज किया जा रहा है। वो इमरजेंसी में आई है और उन्हें ICU में भर्ती किया गया है। अब आगे स्थिति जैसी होगी, संबंधित विभाग में उनको शिफ्ट किया जाएगा। हालांकि अभी उन्हें क्या बीमारी है इसको लेकर कोई खास जानकारी निकल करके सामने नहीं आई है। अपने ससुराल में बेहद ही खुश नजर आई Rajshri. बीते दिन नए साल के मौके पर नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव अपनी पत्नी Rajshri के साथ अपने समर्थकों को नए साल की शुभकामनाएं देते देखे गए। हालांकि इस दौरान उन्होंने मीडिया से भी बातचीत की और जब मीडिया ने Rajshri से ससुराल के बारे में सवाल पूछा तो Rajshri ने साफ कहा कि वो शादी के बाद बहुत खुश है। नया साल ससुराल में कैसा बीत रहा है ये पूछे जाने पर Rajshri ने कहा कि मुझे बहुत अच्छा लग रहा है, Bihar बहुत अच्छा लग रहा है, बहुत प्यार मिल रहा है, मुझे खुशी हो रही है कि मैं अपना नया साल यहाँ मना रही हूँ। इस दौरान तेजस्वी ने कहा कि अगर लोगों का साथ, आशीर्वाद और प्यार मिलेगा तो दिक्कत किस बात की है भाई। झारखंड के शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो की चर्चा Bihar में हुई शुरू। JDU ने Tejashwi को दिया उनके नक्शे कदम पर चलने का सुझाव। इन दिनों झारखंड के शिक्षा मंत्री जगन्नाथ महतो की चर्चा Bihar की राजनीति में जोर शोर से हो रही है। ये वही जगन्नाथ महतो है जो चौवन साल की उम्र में इंटर की परीक्षा में शामिल होने की तैयारी कर रहे हैं। उनके इस कदम को लेकर Bihar में JDU ने जमकर तारीफ तो की ही, साथ ही राजद को भी दो टूक नसीहत डाली है, जिसके तहत JDU प्रवक्ता नीरज कुमार ने एक जगन्नाथ महतो के फैसले की तारीफ की, साथ ही लिखा कि राजद को सहयोगी दल से सीख लेनी चाहिए। झारखंड के शिक्षा मंत्री जगन्नाथ महतो ने चौवन साल की उम्र में इंटर परीक्षा देने का लिया फैसला और कहा कि उम्र मुद्दा नहीं है, पढ़ने का उम्र नहीं होता। राजद के शीर्ष नेतृत्व को इस निर्णय का स्वागत और अपने दल में इसे लागू करने पर विचार करना चाहिए। कोहली के बयान पर सफाई देकर Chetan Sharma ने आग में घी डालने का किया काम। बीसीसीआई और विराट कोहली के बीच की अनबन आज किसी से भी छुपी नहीं है। वनडे क्रिकेट से बतौर कप्तान हटाए जाने के बाद विराट कोहली और बीसीसीआई के बीच की अंदर की जो कलह है वो सामने आ गई है। वहीं अगर हाल ही में अगर हम देखें तो इस मुद्दे को लेकर टीम इंडिया के मुख्य चयनकर्ता Chetan Sharma ने बीसीसीआई अध्यक्ष सौरव गांगुली के दावों का समर्थन कर दिया था, जिसके बाद अब टीम इंडिया के पूर्व क्रिकेटर आकाश चोपड़ा ने Chetan Sharma की प्रेस कॉन्फ्रेंस को आड़े हाथों लेते हुए कहा है कि उन्होंने विराट कोहली और बोर्ड विवाद को और गहरा दिया है। उन्होंने आगे कहा कि बीसीसीआई और विराट कोहली के बीच जो आज आग चल रही है, Chetan Sharma ने उसमें और घी डालने का काम किया है। ऐसे बयान देकर Chetan Sharma ने बेमतलब का नया विवाद पैदा कर दिया है। कल हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब आप में से बहुत सारे यूजर ने हमें कमेंट करके दिया था, उसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आप में से जिन यूजर का कमेंट हमें अच्छा लगा है उनके नाम है विवेक दबंग, विकास कुमार सिंह, टेक्निकल सोनू, संग्राम, अनिता देवी, रघुनाथ प्रसाद, अनुज कुमार, मुन्ना कुमार, शंकर मुखिया, नंद कुमार सिंह, रिंकू कुमारी, अजीत कुमार, धीरज कुमार, गौतम चौधरी, ब्लॉक विकास कुमार, गजेंद्र सिंह। आप इसी तरह हमारे सवालों का जवाब देते रहे। हम हर दिन वीडियो के अंत में आपका नाम लेने की पूरी कोशिश करेंगे। तो चलिए बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल कुछ इस प्रकार है, आपके अनुसार Bihar में कोविड 19 के मामलों में हो रही बढ़ोतरी को ध्यान में रखते हुए क्या Bihar सरकार को नाइट कर्फ्यू लगा देना चाहिए या नहीं? अपने जवाब में कमेंट करके जरूर बताएं। इसके साथ ही आज के लिए बस इतना ही। Bihar की बड़ी खबरों से अपडेटेड रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें। धन्यवाद।